प्रिप्लेशन ओप मॉनोईट्रिक फिनॉल बनाने की विदियां अब हम कुछ विदियों के द्वारा फिनॉल को बनाते हैं पहली विदि हैं हीड्रोलिस पॉप एल्काइल एलाइड एल्किल एलाइड का जल अपड़न एल्किल है लाइड का जल अपड़न एल्किल है अपने लिया सुझे ले प्रिए नाम ले प्रोरो प्रिंगी प्रिंगी इसकी रेक्शन जब हम सोडिय प्रिंगी कब करेंगे जो प्रोपर कैटलिस्ट की इस प्रजेंस में 32, 35 300 to 350 निग्री संटीग्रेट फॉर्मेशन किसका हो रहा है यहां पर दन्या ओएज यह बन जाता है प्रिंगी प्रिंगी फॉर्मेशन दूसरी एक्शन देखेंगे यह बाई सल्फोनिक एसिड सल्फोनिक अमलिसे बाई सल्फोनिक एसिड सल्फोनिक अमलिसे सल्फोनिक एसिड का पाफुला क्या है बेस्टो थ्री एच बेंजिन सल्फोनिक एसिड नाम इसका बेंजिन सल्फोनिक अमल सबसे पेले रेक्शन होगी इसकी इन cow के साथ पेले रेक्शन होगी इन इन इज़ चे साथ क्या हुआ देखो यहां पर बच्छा हुआ है O N माइनस क्या निकला H2SO3 फिर वापस रियक्शन होगी H2SO4 के साथ यहां से क्या निकल गया N माइनस क्या होगा N A HSO4 वह N A की जगी क्या आजाएगा H आजाएगा और बन जाता है फिनो दो रियक्शन तो यह आके देखने भी RMGX है हम यहां पर R की जगे फिराइग रूप लेंगे तो C6H5 Mgpr नहीं आपने नाम इसका फेनील मैगनेशियम प्रोमाइट के नाम है यह एसकी रियक्शन हम कर लेते हैं 1,0-18 आप उउउऌप उउऊचियन मोलेक्ट के साथ रियक्शन उगी जब आप उउउचियन मोलेक्ट के साथ रियक्शन होगी तो C6H5 OMGBr A यह oxygen किसके बीच माँ जाता है अब हम करेंगे इसका hydrolysis यानि कि जल अब बड़न बोर्ड यहां का ब्रेक होगा इतर है और इतर OH क्या बना तो C6H by OH प्लस MGBR और OH यह बन जाता है फिनोर्ड फोर्ट रेक्शन बाई डाई जोनियम कंपाउंड यह बाई डाई जोनियम सॉल्ड डाई एजोनियम लमन से डाई जोनियम किसे केते हैं तो देखो एन डeni डबल बोर्ड एन सी है इसका नाम है बेंगीजीन डाई यहोनियम लॉराई अ कि नाम है डाई जों पो बुला क्यए इस ग्रूप को एजो गुलूप है यह बेंगीजीन यह डाई जों यह क्लोराइड तो नाम हो गया इसका बेंजीम डाय एजोनियम क्लोराइड लेया और इसका कुछ नहीं करना बड़ा सब्सक्राइड इसका हाइट्रोलिसिस करते है इंदी मुले तो जल अब गटन करते हैं तो क्या हो रहा है हुआ 얼마 में सहते हैं तो जाम है लाम है और वटन अका क्व单 है देव curly क्रह सका है धसका क्पश्द पूस्तू सप्स्तू घल से वटना अचा सबस्तू क्षण republican थे प्क्रूस्तू next method is shift method 12 तक अंदर दे रिकी racing method R A C H I G racing method अब इसमें क्या होता है racing within इसमें सबसे बिले लिया जाता है benzen formula क्या है C6-6 इसके रेक्षन होती SCL के साथ है नहीं हाइड्रोप्रोणीड एसिड के साथ रेक्षन होती ठीक इन प्रजेंस ओफ एयर नहीं हवाई क्या बना तो देको यहां से hydrogen निकला एक hydrogen यहां से करना कुछ नहीं है इसका स्टिप के साथ रेक्षन होती है यह भाब के साथ अभी क्रिया होती है क्या निकलेगा C-L-O-H बच्चा क्या C-6-H-5-O-H फिनोल बच्चा नेक्स्ट बेंजीन के ऑक्सडेशन से 6th मेंदर बेंजीन के अक्सीकरन से औक्सीदेशन अभेंजीन बेंजीन के औक्सीदेशन 2-C-6-H-5-O-H तू सिक्सेस एक भी गें जी इसके साथ रीक्षिन करने उक्सीजन के साथ रीक्षिन होती है क्टेलिस की प्रोजेस में उत्तरक्यी क्षेस में जिसका नाम है ूपी तू-पाइट यह एक आक्सीडाइजिंग एजिन्ट क्या करता है गर्दी तो बढ़ा रहा है तो यह क्या कर रहा है तो ऑक्सीजन को इसके साथ एड़ कर देता है ठीगे ना तो जब एड़ करेगा तो यहां पर कितने मॉलीकुल है टू मॉलीकुल तो वापस हम क्या लिखेंगे टू क्या बचा है यहां से कितने ओ आए दो ओ आए तो वापस क्या एड़ जो निकला वापस कीची निकला तो ऑक्सीडेशन होने पर हमें बिल जाता है फिनौल ठीक है तो यह तो हो गई हमारे इसको बनाने की कुछ विधियां मैं तड़ो प्रिवाशन हो आगे चलते हैं इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी की तरफ